अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है तैयबा और आप देख रहे हैं Audio Visual Books. Namumkin se Mumkin ka Safar किताब का नाम, मुसन्निफ़ हैं Abdul Aziz Chaudhary साहब। इस किताब के इब्तिदाई सफ़ात इसी चैनल के प्लेलिस्ट में आपको मिलेंगे, ज़रूर सुनिएगा। Rana Tab Irfani, आज की kamyabi ki daastaan. दूसरों की खिदमत के लिए ऐसा बेलौस शख्स जिसने अपना सारा सरमाया लुटाकर अपना गुर्दा तक बेचने का इश्तिहार दे डाला। पाकिस्तान के मार्ज़ वजूद में आने से एक साल के भी पैदा होने वाले Rana Tab Irfani ने जब सिर्फ दो साल की उम्र में चीचक की बीमारी के बायस आंखों की रोशनी खोई तो शायद किसी ने सोचा भी ना होगा कि इस बच्चे की ज़िंदगी और जद्दोजहद माशरे के लिए एक मिसाल बन जाएगी। फैसलाबाद के इलाके समनाबाद से ताल्लुक़ रखने वाले Rana Tab Irfani ने बसारत से महरूमी को अपनी मजबूरी नहीं बनाया और सारी ज़िंदगी इल्म व अदब के फ़रोग़ और अपने जैसे नाबीना अफराद की खिदमत में वक्फ़ कर दी। उनका ये शेर उनकी ज़िंदगी की अक्कासी करता है। तहरीक बन के उम्र गुजारी है दार पर, तहरीक बन के उम्र गुजारी है दार पर, मंजिल के रास्तों में ही खुद को मिटा दिया। बीनाई से महरूम होने के बावजूद Rana Tab Irfani आठ किताबों के मुसन्निफ़ हैं, जिनमें चार शेरी मजमुए और चार नसरी कुतुब शामिल हैं। शेरी मजमुओं में नज़मों का मजमुआ सहर ताब, गज़लों का मजमुआ सियार शब, नज़मों और गज़लों के मजमुए किरण काजल और मुझको संसार करो और सरे बाज़ार करो शामिल हैं। जबकि नसरी कुतुब में अफसाना पाँव की खुशबू, सफ़रनामा समात की आंख से, खुद नोश्त उपलों का धुआं और उनकी तसानीफ़ पर होने वाले तबसरों पर मुश्तमिल किताब चिराग़ तेरह शुबी शामिल हैं। इनकी शायरी की पज़ीराई का अंदाज़ा इस बात से लगाएं कि उनकी किताब चिराग़ तेरह शबी में वज़ीर आगा, मुजीबुर रहमान शामी, बानो कुदसिया और एजाज़ अहमद आज़र समेत छत्तीस मशहूर अदीबों के तबसरे शामिल हैं। वो नाबीना ज़रूर थे, लेकिन उनके अंदर इल्म की प्यास सहरा जैसी थी। एक नॉर्मल इंसान शायद ज़िंदगी में कोर्स से हटकर दस किताबें भी नहीं पढ़ता, लेकिन वो आंखों से महरूम होने के बावजूद ब्रेल की मदद से अब तक तीन हज़ार से ज़ायद किताबें पढ़ चुके हैं। वो बचपन में जब अपने गांव की महफ़िलों में पुरानी लोक दास्तानें सुनते तो बेचैन हो जाते। उनका भी दिल करता इन दास्तानों को अपने अल्फाज का पेरहन पढ़ पहना सकें, उन्हें अपने अंदाज में दुनिया को सुना सकें। कुछ ऐसा करने के लिए वो हर वक्त मुज़्तरिब रहते। जब वो बिनाई से महरूम हुए तो इन दिनों में नाबीना अफराद को या तो घर तक महदूद कर दिया जाता था या फिर मस्जिद की नज़र कर दिया जाता था। उनके घर वालों ने भी उन्हें बिनाई की महरूमी की वजह से सिर्फ दीनी तालीम तक महदूद रखने की कोशिश की, लेकिन वो दीन के साथ साथ दुनिया की तालीम भी चाहते थे, इसलिए वो डट गए। लिहाजा उन्होंने दीनी तालीम भी हासिल की, मगर अपनी अमली ज़िंदगी का आगाज़ वालिदैन के ख्वाबों के बिल्कुल बरअक्स फ़न मौसीकी से किया और रेडियो, स्टेज और टेलीविज़न से कई साल तक मुंसलिक रहे।
उन्होंने तालीम से अपने दिमाग को मुनव्वर किया और अंधे दिलो दिमाग के साथ ज़िंदगी गुजारना गवारा नहीं किया। उन्होंने ग्रेजुएशन तक रस्मी तालीम हासिल की। ब्रेल की मदद से हज़ारों किताबें पढ़ डाली। वो पढ़ाई ब्रेल के ज़रिए करते और लिखने के लिए उन्होंने एक शागिर्द रखा हुआ है। वो बोलते जाते हैं और वो लिखता जाता है। इस तरह वो कम वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा लेते हैं। उनकी पहली किताब किरण काजल उन्नीस सौ छियासी में शाया हुई, तो इसी साल उन्होंने अपने दोस्त चौधरी अब्दुल गफूर के साथ मिलकर बसारत से महरूम लोगों के लिए आलमी फॉर्म बराए बेबस मुसन्निफ़ीन के नाम से एक लाइब्रेरी का आगाज़ किया। वो इल्म की अहमियत को अंदर तक जान गए थे। वो चाहते थे कि इसकी रसाई बाकी नाबीना अफराद तक भी आराम से हो जाए। इनके पास जितना सरमाया था उन्होंने इसके ऊपर लगाने का फ़ैसला कर लिया। उन्होंने इस लाइब्रेरी के लिए अपना प्लाट, कार और सीमेंट और नमक की एजेंसियाँ तक फ़रोख्त कर दी। ये सरमाया ख़त्म हुआ तो दोस्त अहबाब से तकरीबन साढ़े छः लाख रुपए उधार लेकर भी लगा दिया। तब भी उन्हें कुछ कमी महसूस हुई और पैसों का बंदोबस्त कहीं से ना कर पाए तो उन्होंने अपना गुर्दा फ़रोख्त करने का इश्तिहार दे दिया। ताब इरफानी बेबसर अफराद की अफलाह के लिए काम करने वाले दस से ज़ायद कौमी और बैनुल अक़वामी फ़लाही तंजीमों के अहम ओहदों पर भी फ़ाइज़ रहे हैं।
वो उन्नीस सौ नब्बे से दो हज़ार तक वर्ल्ड ब्लाइंड यूनियन के डायरेक्टर स्पोर्ट्स और एशियन ब्लाइंड यूनियन के सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन भी रह चुके हैं। सत्तर साल की उम्र को पहुंचने के बावजूद इस बाहौसला शख्सियत की तालीमी और बेबसर अफराद के लिए की जाने वाली काविशों में कोई कमी नहीं आई। अब वो माहनामा बिनाई के नाम से एक जरीदा निकालते हैं जो बसारत से महरूम अफराद की तर्जुमानी करता है। वो कहते हैं कि मैं अपनी शायरी के ज़रिए लोगों को पैगाम देना चाहता हूँ कि माशरे के माज़ूर अफराद को बाहर से ना देखो बल्कि उन अंदर से देखो, क्योंकि हकीकी बसारत बंदे के अंदर होती है। उनका ये शेर उनकी अज़्म हिम्मत का की अक्कासी करता है। मैं वो पत्थर हूँ जिसे तेशा फरहाद के साथ, मैं वो पत्थर हूँ जिसे तेशा फरहाद के साथ गर सलीके से तराशो तो खुदा बन जाऊँ। Rana Tab Irfani साहब जैसे लोग इस मुल्क का सरमाया हैं जो अपना सब कुछ लुटा कर भी इस वतन की लोगों की खिदमत से एक कदम भी पीछे हटने को तैयार नहीं है। ऐसे अजीम लोग जो दूसरों की ज़रूरत पूरी करने के लिए अपने गुर्दे बेचने को तैयार बैठे हैं। एक ऐसा नाबीना शख्स जो इल्म से इश्क करता है और चाहता है कि उसे सारी दुनिया के लिए आम कर दूँ। मुझे यकीन है आप किताबें पढ़ते हैं क्योंकि यह किताब आपके हाथ में इस बात का सबूत है। आएँ आज से ताब इरफानी के मिशन का हिस्सा बनकर किताबें बांटने, इल्म बांटने और इल्म दोस्त पैदा करने का भी अहद करें। इल्म छुपाने वाले कभी नामवर नहीं होते और इल्म फैलाने वाले कभी गुमनाम नहीं मरते। सुनने का शुक्रिया। लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आने वाली हर वीडियो से आप मुस्तफ़ीद हो सकें। शुक्रिया।